बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to smiley food और मैं हूं नाहिद। आज हम बनाएंगे Burhanpuri dal chawal। दाल चावल तो हमने कई तरह के खाए हैं, लेकिन lajjatdar Burhanpuri dal chawal नहीं खाया तो क्या खाया। बुरहानपुर की शादियों की दावत में ज़्यादातर मुगलाई दौर के Shahi daal chawal बनाए जाते हैं। तो चलिए कुछ स्पेशल मसालों से Burhanpur के famous daal chawal किस तरह बनाते हैं देख लेते हैं। Burhanpuri शादियों में बनने वाले दाल चावल बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 250 ग्राम तुअर की दाल ली हूँ। इसे अरहर की दाल भी कहते हैं। तो इसे दो घंटे के लिए भिगा कर रख देना है, जिसकी वजह से दाल बहुत जल्दी गल जाती है। तो देखिए ये दाल मैंने दो घंटे पहले भिगा कर रखी थी। दाल अच्छी तरह से भीग कर डबल साइज़ में फूल चुकी है, ये देखिए। तो अब इसे हम बॉईल कर लेते हैं। सबसे पहले गैस पे मैंने कुकर रखा है, इसमें दाल डाल देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, नमक आधा चम्मच, दो से तीन हरी मिर्च को तोड़कर ले ली हूँ मैंने, ये भी डाल देते हैं। अब इसमें दो गिलास पानी डालेंगे, एक बार मिक्स कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर तीन से चार सीटियाँ लगा लेनी है। दाल को दो घंटा भिगो कर रखा है, इसके लिए दाल जल्दी से गल जाएगी। दाल को साइड के गैस पर गलने के लिए रख दिया है। वहाँ तक हम जो भटियारे लोग दाल में गरम मसाला डालते हैं ना, जिसकी वजह से खुशबू बहुत अच्छी आती है और टेस्ट बहुत बढ़िया सा आता है, तो मसाला पीस लेते हैं। तो देखिए गैस पे मैंने एक पैन रखा है, इसमें डालेंगे हम सूखा नारियल। तो ये ड्राई कोकोनट है, इसके बारीक बारीक टुकड़े करके ले ली हूँ मैंने। इसे हमें अच्छी तरह से भून लेना है। यहाँ पर मैंने सूखा खोपरा लिया है बारीक काट कर, अगर आपके पास नारियल का बुरादा हो तो वो भी ले सकते हो आप। ये देखिए सूखा खोपरा अच्छी तरह से भून चुका है। अब मैं गैस बंद कर दूंगी और इसमें डालेंगे हम एक चम्मच खसखस। तो ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो डालें, वरना स्किप भी कर सकते हो। अभी पैन गरम है तो इसी में हम अच्छी तरह से इसे भी भून लेते हैं। तो देखिए खसखस भी भून चुकी है, इसे भी निकाल लेती हूँ मैं एक प्लेट में। ये देखिए नारियल और खसखस को मैंने निकाल लिया है। अब इसे थोड़ा ठंडा होने देते हैं और इसमें पानी डालकर इसका पेस्ट बना लेना है। तो इसे थोड़ा ठंडा होने देते हैं। वहाँ तक हम लोग जिस तरह से भटियारे लोग दाल में गरम मसाला पाउडर डालते हैं ना, तो वो भी भून लेते हैं। तो उसके लिए देखिए यहाँ पर है एक चम्मच ज़ीरा, एक चम्मच है सौंफ और एक चम्मच ये है शाह ज़ीरा। तो शाह ज़ीरे का जो फ्लेवर है वो थोड़ा स्ट्रॉन्ग होता है, ये दाल में डाला जाता है तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। एक चम्मच है साबुत धनिए, दो दालचीनी के टुकड़े हैं, एक बड़ी इलायची है, एक वादिया का फूल है और दो तेज़ पत्ते हैं, चार से पाँच हरी इलायची है, आधा चम्मच है काली मिर्चें और चार से पाँच है लौंग। तो ये सभी चीज़ों को हमें भून लेना है ताकि खुशबू और ज़्यादा बढ़ जाए। तो ये पैन गरम है, मैं गैस फिर से चालू कर देती हूँ और ये गरम मसालों को भी हम भून लेंगे।
तो पहले ही ये सभी चीज़ें डाल देती हूँ मैं, फिर लास्ट में ज़ीरा और सौंफ डालेंगे हम और शाहजीरा डालेंगे, क्योंकि इसे भुनने में थोड़ा टाइम लगता है। और धनिया भी डाल देती हूँ। तो अभी ये तीनों चीज़ें थोड़ा भुन जाए उसके बाद डालेंगे हम, क्योंकि ज़ीरा, सौंफ और शाहजीरा जल्दी से भुन जाते, ये खड़े मसालों को थोड़ा भुनने में टाइम लगता है। इसकी खुशबू आए वहाँ तक हम भुनेंगे। आप चाहे तो घर का गरम मसाला है वो भी ले सकते हो, लेकिन अगर आपको शादियों जैसा दाल बनाना है, शादियों जैसी दाल, तो आपने ये मसाले को ज़रूर पीस कर डालना ताकि फ्रेश मसाले की खुशबू दाल में बहुत अच्छी आए। ये देखिए ये सभी चीज़ें भून गई है, इसी में ये तीनों चीज़ें भी डाल देंगे हम, ज़ीरा, शाहजीरा और सौंफ, और उसे भी कुछ सेकंड के लिए भून लेते हैं हम। मसाले भून चुके, गैस बंद कर देती हूँ मैं और इन मसालों को भी निकाल कर हम इसे मिक्सर में पीसकर इसका भी पाउडर तैयार कर लेते हैं। वहाँ तक दाल भी हमारी अच्छे से गल जाएगी और ये मसाले भी तैयार हो जाएंगे हमारे। देखिए जो खड़े मसाले बताई थी मैंने आपको, तो वो पीस कर तैयार कर ली हूँ मैंने। बहुत ही अच्छी खुशबूदार ये मसाला तैयार होता है, इसी से दाल में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और ये जो सूखा नारियल और खसखस पानी डालकर मैंने पीस ली हूँ, तो अभी इन दोनों को साइड में रख लेते हैं और दाल को भी चेक कर लेते हैं, क्योंकि कुकर की चार सीटियाँ हो गई है। ये देखिए दाल को मैंने भिगो कर रखी थी, इसीलिए दाल तीन से चार सीटियों में ही अच्छे से गल गई है। तो यहाँ पर घोटने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी दाल नहीं गली हो तो इस तरह से आप थोड़ा सा चम्मच से इसे घोट भी सकते हो ताकि दाल अच्छे से स्मूथ हो जाए। तो अभी इसे साइड में रखकर हम दाल को बघार लेते हैं। दाल बघारने के लिए गैस पे एक पतीला रखा है, उसमें दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम हो गया है, उसमें कुछ खड़े गरम मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर दो तेज पत्ता लिया है, एक दालचीनी का टुकड़ा है और एक चम्मच है ज़ीरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसे अच्छी तरह से तड़कने देते। ये देखिए ज़ीरा फ्राई हो गया है। अब डालेंगे इसमें प्याज। तो यहाँ पर दो मीडियम साइज़ की प्याज थी, उसे बारीक काट ली हूँ मैंने, ये डाल देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हल्का सा सुनहरी होने तक प्याज को फ्राई कर लेंगे हम। ये देखिए प्याज सुनहरी हो गई है। अब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। तो दो चम्मच भर के मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ। इसे भी थोड़ा प्याज के साथ फ्राई कर लेते हैं। अदरक लहसुन की खुशबू अच्छी सी आए फ्राई होने की, वहाँ तक हम इसे भूनेंगे।
अदरक लहसुन भी अच्छी तरह से फ्राई हो गया है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है अदरक लहसुन फ्राई होने की। गैस की फ्लेम धीमी कर देंगे और इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर हैं जिसे बड़े टुकड़े में काट ली हुई, ये डाल देंगे। थोड़ा सा चला देंगे हम और इसमें सूखे मसाले डाल देते हैं बाकी के। तो सबसे पहले डालेंगे हम छोटा आधा चम्मच हल्दी पाउडर। देखिए ये जो बुरहानपुर में दाल बनती है ना, उसका कलर थोड़ा पीला होता है। पीली वाली लाल मिर्च उसमें यूज़ की जाती है, अगर आपके पास हो तो आप डाल सकते हो, लेकिन अभी मेरे पास नहीं है तो मैं नॉर्मल वाली लाल मिर्च ही डाल रही हूँ। तो डेढ़ चम्मच मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर डालूँगी, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हो। ये जो गरम मसाला हमने पीस कर रखा है ना, इसी से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है जिस तरह से भटियारे लोग बनाते हैं। तो ये तीन चम्मच भर के मैं गरम मसाला डाल देती हूँ। इसी गरम मसाले की वजह से बाकी सब दाल में और बुरहानपुरी दाल में फ़र्क होता है। तो ये थोड़ा बच गया है तो इसे मैं डब्बे में पैक करके रख दूँगी। जब कभी भी मुझे ये बुरहानपुरी दाल बनानी हो तो उसमें मैं ये मसाला डाल दूँगी। इसे मिक्स कर देते हैं। गैस की फ्लेम बिल्कुल धीमी रखी है मैंने। मसाले जले नहीं, इसके लिए दो से तीन चम्मच पानी डाल दूँगी मैं। और टमाटर अच्छी तरह से पिघल जाए वहाँ तक ही मसाले को हमें मीडियम फ्लेम पर भून लेना है। तो टमाटर जहाँ तक नरम होते हैं वहाँ तक ही मसाले को बहुत अच्छे से भून लेते हैं हम। ये देखिए चम्मच चलाते हुए मैंने टमाटर को अच्छी तरह से नरम होने तक पका ली हूँ। मसाला बहुत अच्छी तरह से भून गया है और ये मसाला देख के आपको लग रहा होगा कि कोई सालन वगैरह का मसाला हम तैयार कर रहे हैं। तो यही फ़र्क होता है कि जो हम नॉर्मल दाल बनाते हैं ना, उसमें ऐसा मसाला नहीं बनाया जाता है। और ये जो बुरहानपुर वाली दाल होती है जो शादियों में बनाई जाती है, उसमें इसका स्पेशल सालन की तरह मसाला तैयार किया जाता है। तो ये मसाला देखिए अच्छी तरह से भून चुका है। अब इसमें हम डालेंगे सूखा नारियल और खसखस का पेस्ट जो हमने पहले से तैयार करके रखा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसी मसालों की वजह से शादियों में जब ये दाल बनती है तो बहुत ही ज़्यादा जायकेदार और शाही दाल बनकर तैयार होती है। गैस की फ्लेम बिल्कुल धीमी रखी है मैंने और एक से दो मिनट के लिए ये नारियल और खसखस को भी हम मसाले के साथ भून लेते हैं। प्लेट में भी थोड़ा सा पानी डालकर हम निकाल लेंगे ताकि नारियल का सारा पेस्ट निकल जाए हमारा। और अच्छी तरह से इसे भी भून लेते हैं मसाले में ताकि नारियल और खसखस भी इसमें अच्छी तरह से पक जाए और इसका भी बहुत अच्छा फ्लेवर आए।
खोपरे का पेस्ट डालने के बाद भी मसाले को मैंने बहुत अच्छे से भून लिया है और मसाले में से तेल निकल रहा है, देखिए। तो यहाँ तक मसाले को हमें बहुत अच्छी तरह से भून लेना है। अब इसमें उबली हुई दाल डाल देंगे हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुकर में एक से डेढ़ गिलास पानी डाल देती हूँ मैं। तो ये डेढ़ गिलास पानी डाल दी हूँ मैंने। अच्छी तरह से मिक्स करके इसे निकाल लेंगे। अब गैस की फ्लेम तेज़ कर देंगे हम। एक बार मिक्स करेंगे इसे और नमक डालेंगे टेस्ट के मुताबिक। तो दाल को बॉईल करते टाइम पर भी हमने नमक डाला था, नमक देखकर डाले। इसमें थोड़ा पानी और जाएगा। तो दाल जब जैसे पकती है वैसे थोड़ी पतली लगती है और जैसे जैसे ठंडी होते जाती है तो ये गाढ़ी होते जाती है। तो आपने उस हिसाब से इसमें पानी डाल देना है। तो दाल डालने के बाद इसमें मैंने ये गिलास के नाप से ढाई गिलास पानी डाल दी हूँ। इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे हम और इसमें अच्छी तरह से उबाल आने देते हैं। तो इसे साइड के गैस पे रख देती हूँ मैं और वहाँ तक हम चावल को बघार लेते हैं। तो गैस पे एक बड़ा सा पतीला रख दिया है, उसमें डालेंगे आधा कप तेल। तेल गरम हो गया है, उसमें एक चम्मच शाहजीरा डालेंगे, एक तेज़ पत्ता, दो हरी इलायची और दो से तीन लौंग है, ये भी डाल देते हैं। अब यहाँ पर देखिए दो छोटे साइज़ की प्याज को बारीक काट ली हूँ, ये भी डाल देते हैं। प्याज को हल्का सा सुनहरी होने तक फ्राई करेंगे हम। इस चावल में थोड़ा सा शाहजीरा डालते हैं तो उससे स्ट्रॉन्ग फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अगर आपके पास शाहजीरा नहीं है तो आप नॉर्मल ज़ीरा भी डाल सकते हो, लेकिन जो हमने दाल का मसाला तैयार किया था उसमें आपको शाहजीरा ही लेना है। ये देखिए प्याज हल्की सी सुनहरी हो गई है। अब डालेंगे इसमें हम काजू और बादाम। तो यहाँ पर मैंने बारह से पंद्रह काजू लिए तोड़कर और पंद्रह सोलह बादाम लिए हैं, ये भी डाल देते हैं। Burhanpur की शादियों में काजू बादाम भी डाले जाते हैं, तो अगर आप नहीं डालना चाहते तो कोई बात नहीं। ये देखिए सभी चीज़ें अच्छी तरह से फ्राई हो गई है। इसमें अब पानी डालेंगे हम। तो छः कप मैं इसमें पानी डाल देती हूँ। एक किलो मैंने चावल ली हूँ और चावल को आधा घंटा से भिगा कर रखी हूँ, तो उस हिसाब से मैं छः कप पानी डालूंगी इसमें। पाँच और ये छः, तो छः कप पानी डाल दिया मैंने। अब इसमें नमक डालेंगे हम टेस्ट के मुताबिक और इसे ढककर रख देते हैं और पानी में अच्छा सा उबाल आने देते हैं। वहाँ तक दाल को भी चेक कर लेते हैं हम। ये देखिए दाल में बहुत अच्छा सा उबाल आ गया है। दाल को इस टाइम पर टेस्ट कर लेना है कि अगर नमक वगैरह कम हो तो आप डाल सकते हो। अब इसमें डालेंगे हम दो से तीन चम्मच इमली का पल्प। तो थोड़ी सी इमली लेकर मैंने भिगा कर रखी थी और उसका रस निकाल लिया है। अब इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे।
ये देखिए दाल का टेक्सचर देख सकते हो आप कि इस तरह की दाल हमारी तैयार हुई है। अभी इसमें थोड़ा तड़का करना बाकी है और माशाअल्लाह खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगती है दाल। तो अभी इसे मैं ऐसे ही रहने देती हूँ, गैस को धीमा करके, और चावल का पानी गर्म हो गया है तो चावल भी डाल देते हैं हम, ताकि गर्मा गर्म दाल के साथ चावल भी हमारे फटाफट से तैयार हो जाए। यहाँ पर चावलों का पानी गर्म हो गया है। तो एक किलो चावल मैंने बिरयानी के बासमती राइस आधा घंटा पहले भिगा कर रखी थी, आधा घंटा हो चुका है, चावल अच्छे से भीग गए। चावलों को डाल देते हैं हम। आप कोई भी बिरयानी के चावल ले सकते हो। एक बार हल्के हाथों से मिक्स कर देते हैं और इसे ढककर पकाएंगे जहाँ तक कि जो हमने चावल में पानी डाला है वो पूरी तरह से सूख नहीं जाता है। यहाँ पर चावल को पकते हुए पाँच से छः मिनट हो गए मीडियम फ्लेम पर, हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए चावल का पानी मैं चेक करा देती हूँ। चावल का पानी सूख चुका है। तो अब इसमें डालेंगे हम इस टाइम पर आधा कप दूध। इससे चावल में सौंधापन आता है और चावल का फ्लेवर और ज़्यादा बढ़ जाता है, तो सिर्फ आधा कप दूध डाल देना है इसमें। अब इसे हल्के हाथों से एक बार मिक्स कर लेते हैं और गैस की फ्लेम बिल्कुल धीमी करके 10 से 12 मिनट के लिए हम धीमी आंच पर इसे अच्छे से पका लेंगे। ज़्यादा ज़ोर से इसे मिक्स नहीं करना है वरना चावल टूटने लगेंगे। तो फिर से मैं इसे ढक देती हूँ और गैस की फ्लेम धीमी करके 10 से 12 मिनट के लिए हम दम पर पकाते चावल को। चावल को दम पर रख दिया है। वहाँ तक देखिए दाल में मैंने हरा धनिया डालकर नीचे उतार ली हूँ गैस पर से। और अब इसमें प्याज का हमें तड़का करना है, बिरस्ता बनाकर डालना है। गैस पे एक पैन रखा है, उसमें तीन से चार चम्मच तेल डालेंगे। एक छोटे साइज़ की प्याज को बारीक बारीक काट लिया है। इसे अच्छा सा गोल्डन होने तक फ्राई करना है और बिरस्ते की तरह बना लेना है। और ये फ्राई किया हुआ जब बिरस्ता हो जाएगा तो हम दाल में डाल देंगे। ये देखिए इस तरह से चलाते हुए प्याज को अच्छा सा सुनहरी होने तक फ्राई कर लेना है और तेल के साथ ही ये बिरस्ते को हमें दाल में डाल देना है फ़ौरन से। चावल को भी दम पर रखे 10 से 12 मिनट हो गए हैं तो चावलों को भी चेक कर लेते हैं हम। माशाल्लाह खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है चावलों में से। ये देखिए पहले तो चावल बता देती हूँ मैं आपको कि कितने ज़बरदस्त खिले खिले चावल तैयार हुए हमारे। ये देखिए तो अब मैं गैस बंद कर देती हूँ और गर्मा गर्म ये चावल भी हमारे बुरहानपुरी स्टाइल में तैयार हो चुके हैं। तो गर्मा गर्म इसे हम डिश आउट कर लेते हैं और चावल का एक एक दाना हमारा खिला खिला तैयार हुआ है, ये देख सकते हो आप।
बुरहानपुर की शादियों की दावत में ज़्यादातर मुगलाई दौर के Shahi daal chawal बनाए जाते हैं। तो वहाँ पर बुरहानपुर में अमीर हो या गरीब, ज़्यादा करके दाल चावल को ज़रूर बनाया जाता है और साथ में इस तरह से खाया जाता है। तो आप भी इस तरह से एक बार बुरहानपुर के दाल चावल को बनाकर देखिए, बिल्कुल सबसे अलग दाल और चावल का आपको टेस्ट लगेगा और एक बार बनाएंगे तो इंशाल्लाह आप इसे बार-बार बनाना पसंद करोगे। बुरहानपुर की शादियों में जिस तरह से बड़े से थाल में चावल के ऊपर दाल को डालकर सर्व किया जाता है, बस उसी तरह से मैंने यहाँ पर डिश आउट कर लिया है। तो मेरे हस्बैंड को और बच्चों को फीलिंग तो इसी तरह की आ रही है कि जैसे शादियों में ये दाल चावल खा रहे हैं। और माशाअल्लाह ये दाल का टेस्ट और जायकेदार दाल बनी है। जो मसाले हमने इसमें डाले हैं तो बहुत ही खुशबूदार बनी है। तो अगर आपको आज की बुरहानपुर के दाल चावल की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में मुझे याद रखें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।